हेलो एवरीवन, क्लासेस में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है या प्रैक्टिस, आज से हम प्रैक्टिस स्टार्ट कर रहे हैं, प्रागैतिहासिक काल का होगा और टॉपिक वाइज चलता जाएगा। चलिए हम प्रैक्टिस सेट नंबर एक से स्टार्ट करते हैं कि जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है कि ये, ये निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा मानव है पुरापाषाण कालीन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो निम्न पाषाण काल से संबंधित कौन सा मानव यहाँ पे जुड़ा है, तो कौन सा हो सकता है? एक तो होमो हैबिलिस है। पहली चीज ये है कि यहाँ पे जो एक ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया से की जगह पे जो ऑप्शन हो जाएगा वो चांसलेड हो जाएगा, चांसलेड यानी ऑस्ट्रेलोपिथिकस नहीं है। का रीजन ये है कि ऑस्ट्रेलोपिथिकस ये जो होमो हैबिलिस है ऑस्ट्रेलोपिथिकस की ही एक उपजाति है, इसलिए यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है। तो उसके बाद अगर हम देखेंगे तीसरा है होमो यानी कि निएंडरथलेंसिस और ग्रिमाल्डी। ये ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा, कौन सा होगा? होमो हैबिलिस। इसी की वजह से मैंने कहा था कि ये जो रीजन हैबिलिस है, हैबिलिस जाती है ऑस्ट्रेलिया की, ऑस्ट्रेलिया। ये जो ऑस्ट्रेलोपिथिकस है और ऑस्ट्रेलोपिथिकस हो गया, होमो इरेक्टस हो गया, अब इसी ये सब क्या है निम्न पाषाण काल से ही। के साथ में अगर हम ये देखेंगे ऑस्ट्रेलोपिथिकस की और भी उपजातियां हैं। पहली उपजाति आप मैंने आपको बता ही दी हैबिलिस, होमो हैबिलिस के साथ में देखेंगे ये जो हैबिलिस ऑस्ट्रेलोपिथिकस की अलग और उपजातियां हैं। मैंने कहा है कि एसी एशियनथ्रोपस बस ये जाती है, साथ साथ में पैरंथ्रोपस है, पैरन जाति हो, साथ में हैबिलिस आपकी है ही है, हैबिलिस हैबिलिस एक उपजाति है जैनथ्रोपस है, जैन जैनथ्रोपस और मेगांथ्रोपस, मेगांथ्रोपस।
ये जो उपजातियां, जितनी भी उपजातियां हैं के अंतर्गत आती हैं ऑस्ट्रेलोपिथेकस आती हैं, और ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है वो निम्न पुरापाषाण काल से संबंधित माना जाता है। अब जैसे ये चांसलेड हो गया है, चांसलेड और ग्रिमाल्डी, चांसलेड और ग्रिमाल्डी जो है ये दोनों जो उपजातियां हैं ये किसकी उपजातियां हैं? होमोसेपियंस जातियां सेपियंस। ये जो होमोसेपियंस है यहाँ पे इसकी और भी उपजातियां हैं, जैसे चांसलेड हो गया, ग्रिमाल्डी हो गया, इसी के साथ में क्रो मैग्नॉन हो गया, क्रो मैग्नॉन, क्रो मैग्नॉन हो गया, पल हो गया, पल और संसलाद आदि। ये जो उपजातियां हैं किसकी उपजातियां मानी जाएंगी? ये होमोसेपियंस की उपजातियां मानी जाती हैं। क्रोमैग्नॉन, कोमकेपल, संसलाद, चांसलेड और ग्रिमाल्डी, ये जितनी भी उपजातियां हैं होमोसेपियंस के अंतर्गत आती हैं, और ये जो उपजातियां हैं ऑस्ट्रेलोपिथिकस के अंतर्गत मानी जाती है। ऑस्ट्रेलोपिथिकस जो है वो आदि पूर्वज, मानव का आदि पूर्वज भी इसे कहा जाता है, का आदि पूर्वज ऑस्ट्रेलोपिथिकस को ही बोला जाता है, या फिर आदि पूर्वज यानी मानव का वास्तविक पूर्वज और आदि पूर्वज दोनों ऑस्ट्रेलोपिथिकस माना जाता है। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से किस स्थल पर मानव जीवाश्म पुरापाषाण कालीन औजारों के साथ, क्या पूछ रहा है, पशु पद चिन्ह एक समुच्चय का साक्ष्य मिला है। क्या पूछ रहा है? पशु पद चिन्ह जो है वो एक समुच्चय के साथ मिला है, ये पूछ रहा है। तो ऑप्शन में कहाँ से मिला है? अतिरपक्कम है, भीमबेटका है, हुंस है, पलेरू है, तो कहाँ से मिलता है? अतिरम पक्कम प्राप्त होता है। ये जो अतिरम पक्कम है, यहाँ पर अतिरम पक्कम कोर्तलयार नदी के पास स्थित है। कोर्तलयार नदी घाटी या नदी के समीप। यार मैंने आपको बता दें, हम आपको जो अतिरम पक्कम इसी कोर्तलयार नदी के पास में दो स्थल हैं, एक आपका अतिरपक्कम हो गया, अतिरपक्कम, और दूसरा स्थल है वो कौन सा है? बदु मदुरै है, बदु मदुरै। ये दोनों स्थल कहाँ है? कोर्तलयार नदी है, नदी कोर्तलयार नदी जो है कहाँ पर थी? मद्रास में है, मद्रास पल्लवरम नामक स्थान से, जैसे मैंने कहा था आपका पल्लवरम नामक स्थान क्या मिला है, यहाँ से रॉबर्ट ने अठारह सौ तिरसठ ईस्वी है। हम आगे आपको बताएंगे कि अठारह सौ तिरसठ पल्लवरम स्थान से रॉबर्ट ब्रूस दक्षिण भारत में प्रथम पाषाण औजार यानी कि हैंडेक्स की खोज की थी। उन्हीं के एक मित्र हैं, का नाम है यल किंग। यल किंग ने अतिरपक्कम इन दोनों स्थलों की खोज की थी, यल किंग द्वारा की गई थी, यल किंग द्वारा की गई थी। और इसी के साथ ही जैसे मैंने कहा पशु पद चिन्ह है ना, पशु पद चिन्ह यहाँ से अतिरपक्कम से मिला है। और पशु पद चिन्ह के साथ साथ में यहाँ पे पाषाण औजार भी पाए गए। क्या पाए गए हैं? पाषाण औजार प्राप्त किए गए हैं। ठीक है, पाषाण औजार जानते हैं आप, क्योंकि दक्षिण भारत की संस्कृति है। दक्षिण भारत की संस्कृति में क्या आ जाएगा आपका? हैंडेक्स औजार आ जाए, हैंडेक्स पर विदारणी, हैंडेक्स या क्लीवर या विदारणी, ठीक है, विदारणी, इस प्रकार के औजार आपके यहाँ से प्राप्त हुए हैं। जैसे हमने कहा इसी अतिरिक्त यानी कि दक्षिण भारत की को किस के नाम से जाना जाता है, जैसे मद्रासियन कहा जाता है, मद्रासियन क्योंकि मद्रास में प्राप्त हुआ है इसकी वजह से कहा गया। हैंडेक्स गया है, हैंडेक्स है, यहाँ हैंडेक्स औजार प्राप्त हुआ था इसलिए हैंडेक्स है। और उत्तर भारत की नाम से जाना गया है। उत्तर भारत की जो संस्कृति है रोहन संस्कृति के नाम से जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि घाटी क्षेत्र से प्राप्त हुआ था। उत्तर भारत की पाषाण औजार हैं वो टेबुल चापर चापिंग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्या कहता है कि रॉबर्ट ए ए, यहाँ पर भी ऑप्शन जो है, जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन है पर वैज्ञानिक हो गए हैं और पुरातत्व भी पुरा, पुरा बनापति हो गए और इसी के साथ इतिहासकार हो गए। लेकिन हम यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है तो ये माने जाते हैं गर्भ और पुरातत्व दोनों रॉबर्ट ब्रूस थे यहाँ पर। इसी प्रकार कह सकते हैं जैसे रॉबर्ट जो ब्रूस फुट थे भूवैज्ञानिक और पुरातत्व थे, और रॉबर्ट ब्रूस प्रागैतिहासिक काल का जनक भी माना जाता है। प्रागैति सॉरी।
पुरातत्व रॉबर्ट ब्रूस क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक काल का जनक, प्रागैतिहासिक काल का जनक रॉबर्ट ब्रूस फुट। और पुरातत्व विभाग के जनक क्या कहा जाता है? अलेक्जेंडर हमको माना जाता है, जिन्होंने स्थापना की थी अठारह सौ पर प्रागैतिहासिक काल के जो पिता हैं वो रॉबर्ट ब्रूस की माना जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत के एक उपकरण परंपरा से नहीं जुड़ा है? यहाँ पे क्या है? नहीं जुड़ा है। तो कौन सा नहीं जुड़ा होगा? यहाँ पे ये हमारी मास्टेरी हो गई, मास्टेरियन है, ओल्डोवान है और ग्रो। अगर यहाँ पे कोई नहीं जुड़ा है तो कौन है? ग्रेशियंस, यानी कि जो उपकरण है वहाँ बाकी सारी की परंपरा है, सारी की सारी यह भारत से जुड़ी हुई। क्वेश्चन यहाँ पे है कि मध्य पाषाण कालीन उपकरणों के निर्माण में तकनीकों से कौन सी पद्धति प्रयोग में लाई जाती थी? कौन सी नहीं लाई जाएगी? यहाँ पे जो तकनीकी है वो कौन सी? दबाव तकनीक हो गया, घात प्रतिघात तकनीक हो गया, आपका प्लूट हो गया, घर्षण तकनीक हो गया। अगर कोई नहीं है तो कौन सी है? घर्षण तकनीक नहीं लाई, क्योंकि घर्षण तकनीक जो है वो नवपाषाण काल की तकनीक मानी जाती है। कौन सी? नवपाषाण काल की पाषाण काल की, क्योंकि नवपाषाण काल में ही घिस कर, रगड़ कर पालिशदार औजार वहीं बनाना प्रारंभ हुआ था। इस तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सिक्स। हाँ, तो ये क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस स्थल पर मानव जीवाश्म पाषाणकालीन औजारों के स्थान पाए गए हैं? कहने का मतलब प्राचीनतम जीवाश्म कहाँ पाया गया है? प्राचीनतम तो कहाँ पाया गया? आदमगढ़, बागोर, माना या हथनौरा। कहाँ पाया गया है? हथनौरा में पाया गया। ये जो हथनौरा वर्ड है यहाँ पे कहाँ पड़ता है? हथनौरा वाला ये मध्य प्रदेश में है, मध्य का स्थल है। और अगर नदी की बात करेंगे तो नर्मदा घाटी है, नर्मदा घाटी, नर्मदा घाटी और हथनौरा से प्राप्त किया गया है। ठीक है, अगर जिला जो रहेगा वो कौन सा जिला होगा? सीहोर जिला में पड़ता हथनौरा से। प्राचीनतम जीवाश्म के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? हथनौरा से प्राप्त किए। सेवन, हड्डी की मात्र निर्मित जो मूर्तियां हैं वो प्राप्त हुई कहाँ से? विंध्य घाटी यानी कि विंध्य घाटी के पूरा पाषाण काल से, या फिर सोन घाटी के मध्य पुरा पाषाण काल से, या फिर बागौर के मध्य पाषाण काल से, या फिर पाषाण काल से। तो इसमें जो ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? उत्तर पाषाण काल से, यानी पुरा पाषाण काल से प्राप्त किया गया। ये जो उच्च पुरा पाषाण काल है, यहाँ पे क्या है कि क्या पूछा है, मात्र दी तो कहाँ से प्राप्त की गई है? कहाँ से? लोहदा नाला से प्राप्त की, वो भी हड्डी निर्मित लोहदा नाला से प्राप्त की। ये जो लोहदा नाला है ये कहाँ पड़ता है, यानी कौन सी नदी, नदी की बात करेंगे तो घाटी। अगर इस नदी के बारे में अगर हम देखेंगे तब क्या होगा, यहाँ पर ये जो नदी है कहाँ से है, कहाँ से आएगी, आएगी भद्र बीजापुर, बीजापुर आती है, बीजापुर आएगी टोंस, टोंस। इस प्रकार, इस प्रकार ये बेलन घाटी है, घाटी की सहायक नदी है टोंस नदी सहायक जाती है। यह जो टोंस नदी है यानी टोंस घाटी, ये किसकी सहायक है? ये गंगा नदी की सहायक है। गंगा नदी जाकर बाद में गंगा में जाके मिल। ठीक है, कहाँ से प्राप्त की गई है? लोहदा नाला से प्राप्त किया गया है। क्या प्राप्त किया गया है? हड्डी की प्राप्त की। क्वेश्चन चलते हैं। ये क्वेश्चन है हमारा क्या कि कोपहेगन संग्रहालय की सामग्री पाषाण और लौह युगीय विभाजन किया था, यानी किसने विभाजन किया था? किसने किया था? एक सी थॉम्सन है और टेलर हैं और चाइल्ड। तो किसने किया था? ये थॉम्सन ने किया था। सीजे थॉम्सन का जो पूरा नाम है वो क्या है? सी।
इनका पूरा नाम है क्रिश्चियन केनसन, ये इनका पूरा, यानी यहाँ पे थॉमसन है, कहीं कहीं लिखा हुआ क्या पाते हैं, थॉमसन भी लिखा हुआ पाते हैं, टॉमसन भी लिखा हुआ पाते हैं, टॉमसन या फिर थॉमसन, थॉमसन सीजे खासकर लिखा हुआ हर जगह आप पाएंगे, थॉमसन या फिर थॉमसन, ठीक है, इस तरीके से पाएंगे। तो पूरा नाम हो गया। इन्होंने कब किया था ये जो विभाजन किया है, कब, अठारह सौ ईस्वी में विभाजन किया है। जब जब विश्व की अगर मैंने बात की थी, सर्वप्रथम खोजा गया था यूरोप से प्रारंभ होता है यूरोप। तो ये जो सीजे टॉमसन कौन है, डेनमार्क के, डेनमार्क के कोपेनहेगन के राष्ट्रीय संग्रहालय के अध्यक्ष, राष्ट्रीय संग्रहालय के अध्यक्ष हैं। कब बने थे ये अध्यक्ष? जैसे अगर पहले की बताएं कि राष्ट्रीय कोपेनहेगन के बारे में, या कहें डेनमार्क के कोपेनहेगन जो है राष्ट्रीय संग्रहालय कब बना था, तो जैसे इस तरीके से इसका बैक देखेंगे कि ये जो 1816 है, 1816 इस यानी सीजे टॉमसन ने, टॉमसन ने बंटवारा किया था किसमें, तीन त्रियुगी में किया था, पाषाण काल, ताम्रकांस काल और लौह काल, इन काल में विभाजन किया था। लेकिन इससे पहले जो है, जो कब किया था, जब ये संग, राष्ट्रीय संग्रहालय के अध्यक्ष बन चुके थे। इससे पहले देखेंगे 1807 ईस्वी में कौन थे, डेनमार्क के विद्वान थे, डेनमार्क के, डेनमार्क के जो विद्वान है वो कौन है, यहाँ पर रेसमस नेरप है। उन्होंने क्या किया था कि जो प्राचीन स्वदेशी जो अवशेष संरक्षण के लिए या अपने सुझाव को रखा था, सुझाव कहाँ रखा इन्होंने, शासन था अपना सुझाव 1807 ईस्वी में जब इन्होंने सुझाव रखा तो उसका परिणाम क्या हुआ, परिणाम ये हुआ इनका कि यहाँ पे राजकीय, राजकीय समिति क्या बिठाई गई? राष्ट्रीय बनाई गई, राजकीय गठित। जब ये गठित हो गई तो सर्वप्रथम इस का कार्य क्या था? राजकीय का कार्य ये था कि राष्ट्रीय संग्रहालय की स्थापना करना इसका कार्य था। और इसी के जो सर्वप्रथम बनाया गया, ये सचिव सर्वप्रथम नैरप को ही बनाया गया है, नैरप को बनाया, नैरप सर्वप्रथम नैरप बने। बाद में बाद में ये जो नैरप है, नैरप के बाद में आ, क्या कह सकते हैं, उत्तराधिकारी कौन हुआ? उत्तराधिकारी 1816 ईस्वी, 1816 ईस्वी में उत्तराधिकारी बनाया गया। उत्तराधिकारी बना 1816 में ही, बाद में इनको डेनमार्क के राष्ट्रीय संग्रहालय के अध्यक्ष बना दिए गए। तभी जाके तब इन्होंने 1816 ईस्वी मानवीय विकास के आधार पर क्या किया था, इन्होंने तीन भागों में बांटा था, पाषाण काल, ताम्रकांस काल और इसके साथ साथ यानी लौह काल में विभाजित कर दिया था। विशेष रूप से अगर देखेंगे, जैसे दूसरा ऑप्शन हमारा जान लुबाक का है, विशेष रूप से देखेंगे अगर तो जान लुबाक ने जस्ट इसके बाद कब अठारह सौ पैंसठ अठारह सौ पैंसठ ईस्वी क्या किया था कि फ्रांस में इन्होंने खोला था। वो तो विशेष रूप से फ्रांस में जाता है, खोज की थी। उन्होंने विभाजन किया था जान लुबाक ने पाषाण काल को, यानी कि उन्होंने पाषाण, कांस्य और लौह में विभाजन किया, पर जान लुबाक ने पाषाण काल का विभाजन किया। पाषाण काल का जब विभाजन किया था तो पाषाण काल को दो भागों में बांटा था। पहला भाग था इनका पूरा पाषाण काल और दूसरा था नवपाषाण। वैज्ञानिक दृष्टि से देखेंगे तो आरंभिक काल पूरा पाषाण काल को बोला जाता है और नवपाषाण काल को उत्तर पाषाण काल बोला जाता है। इस दो भागों में विभाजन किया था अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। लेकिन साक्ष्य के अभाव के कारण जो तीन यानी कि संक्रमणकालीन जो अवस्था थी मध्य पाषाण काल की, तो अभी साक्ष्य न प्राप्त होने के कारण विभाजन नहीं पाया था। तो जब विभाजन कब हुआ है उसका अठारह सौ सत्तासी आते आते फ्रांस का ही एक जलाशय था, उसका नाम था लामस अजी, वहां से जब प्राप्त हो गया था संक्रमणकालीन अवस्था के साक्ष्य, तब जाके अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल में कर दिया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग जो किस वर्ष स्थायी विभाग बना था? तो किस वर्ष बनाया गया है यहाँ पर? तो छह ईस्वी में बनाया गया। कब है? उन्नीस सौ छह ईस्वी में बनाया गया था। अच्छा, ये जो पुरातत्व विभाग सर्वेक्षण विभाग है, इसकी स्थापना इसकी स्थापना की गई है अठारह सौ इकसठ ईस्वी अलेक्जेंडर कनिंघम ने कनिंघम द्वारा की गई। कब की गई है? अठारह सौ इकसठ ईस्वी गई है। अठारह सौ इकसठ ईस्वी के द्वारा स्थापना हुई है। अलेक्जेंडर कनिंघम को ही पुरातत्व विभाग का, भारतीय पुरातत्व विभाग का क्या माने जाते हैं, ये में जनक कहे गए हैं। और ये जो स्थायी विभाग 1906 ईस्वी में बना है तो उसे किसके समय में, यानी कि लॉर्ड कर्जन, कर्जन, ठीक है। मान्यता जो स्थायी रूप में विभाग की मिली तो किसके समय में? लॉर्ड कर्जन मान्यता प्राप्त हुई। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय उपमहाद्वीप आखेट, क्या आखेट भोजन संग्रह की अवस्था से पशुपालन और कृषि अवस्था में परिवर्तन प्राचीन साक्ष्य प्राप्त हुए, कहाँ से प्राप्त हुए? अंजीरा से, लंबसादा से, से या फिर से? ऑप्शन में क्या है कि मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ था। और ये जो मेहरगढ़ है कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान, पाकिस्तान और बलूचिस्तान प्रांत में, पाकिस्तान की मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ था। ये इसी मेहरगढ़ से, हाँ भाई नौपाषाण काल का स्थल है, नौपाषाण काल में जैसे क्या क्या प्राप्त हुआ है ये चीज जान लेते हैं। जैसे एक तो यहाँ पे कृषि का साक्ष्य मिला है, यानी सर का साक्ष्य प्राप्त किया गया है। दूसरा यहाँ पे स्थायी कहाँ से प्रारंभ हुआ? मेहरगढ़ से ही प्राप्त किया गया है। प्राचीनतम मानव बस्ती का साक्ष्य, का साक्ष्य क्या है, मिला है प्राचीनतम मानव का साक्ष्य मिला है। यहीं से क्या मिला, पालतू का भी साक्ष्य मिला है, पालतू का साक्ष्य। पालतू भैंस के साथ साथ में क्या मिला यहाँ पे, मालिक के साथ, मालिक के साथ बकरी दफनाने का साथ, बकरी दफनाई। ठीक इसी अवस्था में मालिक के साथ कुत्ता दफनाने का साक्ष्य कहाँ मिला है, कश्मीर से साक्ष्य प्राप्त किया गया गया है परमेश्वर से, यानी कि मालिक के साथ बकरी का साक्ष्य प्राप्त किया गया है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि निम्न संस्कृतियों में से कौन सी पाषाण युगी नहीं है पूछा है यहाँ। सोहन संस्कृति, सोथी संस्कृत, मद्रासियन या फिर संस्कृति। हम इनमें से देख सकते हैं सोहन संस्कृति, सोहन, मद्रासियन और बिंद, ये तीनों के तीन पुरा पाषाण काल की पाषाण काल की जाती है। पर एक आपकी सोथी, ये जो सोथी संस्कृति है ये राजस्थान की मानी जाती है, राजस्थान बीकानेर संस्कृति है। ये संस्कृत जो है प्राक हड़प्पा कालीन संस्कृति मानी जाती, इसलिए होगी सोथी संस्कृति नहीं मानी जाएगी। बाकी तीनों संस्कृतियां हैं वो पाषाण काल से मानी जाती हैं। क्वेश्चन, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिला है? मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला है? ऑप्शन में नील पहाड़ियां से, शिवालिक पहाड़ियां से, नल्लमाला पहाड़ियां से या फिर नर्मदा घाटी से। तो कहाँ से नहीं मिला, कहाँ से मिला है? कहाँ से मिलेगा? नर्मदा घाटी से प्राप्त किया गया है। नर्मदा घाटी यानी कि कहाँ पड़ता है? हमने कहा कि नर्मदा घाटी में ही स्थल तो आ चुकी हथनौरा है जो नर्मदा घाटी है, एमपी में पड़ता है, सीहोर जिला में पड़ता है। यहीं से मानव खोपड़ी पाई गई। क्या पाई गई है? मानव की एक खोपड़ी का जीवाश्म।
का जीवाश्म पाया से हथनौरा, यानी कि एमपी फोर जिला, यहाँ से कौन सा यहाँ से पाया गया है। और इसकी खोज की किसने की है? नर्मदा घाटी में पास में मानव का अरुण याने या फिर याने अरुण याने की खोज की गई है। कब की गई है? तो बयासी तो बयासी की खोज की गई। नर्मदा घाटी मानव का प्राचीन साक्ष्य कहाँ से मिला है? हथनौरा से मिला है, या तो हथनौरा से कह सकते या फिर हम नर्मदा घाटी से कह सकते या फिर एमपी से कह सकते या फिर सीता से कह सकते हैं। किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता जाता है। इसी प्रकार अगर किसने किया है तो अरुण सोनकिया ने साक्ष्य प्राप्त किया है। बस नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। जॉन मार्शल के बाद भारतीय पुरातत्व का महानिर्देशक कौन बनाया गया? तो कौन बनाया गया है यहाँ पे? जॉन मार्शल के बाद एच हरग्रीव्स बनाए गए हैं। एच हरग्रीव्स का पूरा नाम है हेराल्ड हरग्रीव्स, हेराल्ड हरग्रीव्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अभी पिछले कुछ समय पहले कहाँ पर एक अश्मीकृत शिशुपाल प्राप्त हुआ है, या हम कह सकते हैं हाल में ही कहाँ से एक अश्मीकृत शिशुपाल खोजा गया है? तो खोजा गया है यहाँ पर ओदय से। जो ओदय कब खोजा गया है? 2001 ईस्वी खोजा गया था। ये 2001 ईस्वी हाल ही में या फिर कुछ पहले खोजा गया है यहाँ पे प्राचीनतम जीवाश्म। और इसी के यानी कि ये ओदय जो है ये कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है, तमिलनाडु का स्थल है, यानी भारत का स्थल है। और इसकी खोज की पी राजेंद्रन ने गई है। यहीं पे अस्मीकृत शिशु कपाल इस तरीके से ये जो क्वेश्चन ऐसा है हाल में ही आ गया था क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज, तो उस गया कौन सा क्वेश्चन, मध्य प्राचीनतम भू है मध्य, तो कौन सा होगा यहाँ पे, यानी परा है, बाघोर है, सिंघावल है या फिर खेतोनी। इस तरीके से अगर हम देखेंगे माना जाएगा यहाँ पे सिंघावल आपका सही होगा। लेकिन यहाँ पे मध्य सोन जो यहाँ मध्य नदी घाटी का प्राचीनतम नवीनतम की अगर हम बात करें, अगर इसके क्रमशः लगाने की अगर हम बात करें, सर्वप्रथम कौन कौन सा जाएगा, सबसे पहले सबसे पहले आपका सिंघावल आता है, सिंघावल जमाव है। दूसरे नंबर पर खुंतेनी आता है, जमाव है। तीसरे नंबर पर आपका पटपरा है। नेक्स्ट है आपका बाघोर जमाव, बाघोर लास्ट में टोनी। ठीक है, ये सीरियल है, क्रमशः है, जैसे कि सिंघावल जमाव और खेतोनी यानी कि है, खुंतेली हो गया, पटपरा हो गया, बाघोर है और खेतौनी जमाव है। इस तरीके से सिंघावल का सीरियल के देखेंगे सिंघावल यहाँ का। तो फ्रेंड्स आज पंद्रह ही क्वेश्चन करवाते हैं नेक्स्ट।